अश्लिल विचारों को कैसे रोगे गवतम बुद्ध की शिक्षाप्रत कहानी अगर ना चाते हुए भी मन में अश्लिल विचार आते हैं तो बुद्ध की यह कहानी आपकी विचारों को बदल सकती है तो आईए सुनते हैं बुद्ध की कहानी एक बार चंद्रुवन्शी राजकुमार भरत बुद्ध के सानिध्य भिख्षू के रूप में दिख्षित हुए भुद्ध अपने भिख्षू को अपदेश देने के साथ साथ उनको भिख्षाटन के लिए भिषते थे जहां से उनको भिख्षा मिलती भरत को महात्मा बुद्ध ने विख्षा लेने के लिए एक श्राविका के घर पर भेजा भरत रास्ते में चलते हुए सोच रहे थे कि ना जाने आज खाने में क्या मिलेगा हमेशा महल में खाने के लिए अंगिनत स्वादिस्ट भोजन मिलते थे लेकिन आज जो भी मिलेगा उसी से काम चलाना पड़ेगा भरत ने श्राविका के घर पर जाकर भिख्षा के लिए याचना की श्राविका ने भरत को बैटने के लिए कहा श्राविका जब अंदर गई थी तो भरत पुना अपने प्रिय भोजन के बारे में सोच रहे थे जब श्राविका भोजन लेकर आई तो भरत अचम्बित रह गए भरत अपने प्रिय भोजन को देख कर खुश हो गए भरत बिख्षा गरन करने लगे विख्षा घरन करते हुए भरत सोचने लगे कि उनको हमेशा खाने के बाद कुछ विश्राम करने की आदत है लेकिन आज उने यहां से खाना घरन करने के बाद धूप से होकर वापस आश्रम पहुँचना है बोजन हो जाने पर श्राविका ने भरत को कुछ समय विश्राम करने के लिए आगर किया भरत पुना खुश हो गए सारी च्छाओं की पूर्ती होते देख भरत इसको एक सहियोग मान कर कुछ देर के लिए लेड़ गए लेड़ते वे भरत सोचने लगे कि आज तो सोने को मिल गया लेकिन मेरे सर पर हमेशा के लिए छट का साया तो मिढ गया है जब भरत सोकर पुना उठे तो श्राविका ने खहा कि आपको जब तक यहाँ पर रहना है आप यहाँ पर रह सकते हैं अब भरत समझ गए कि यह कोई सैयोग नहीं है श्राविका जरूर मेरा मन पड़ रही है भरत खड़े हुए भरत ने श्राविका से पूछा मुझे छमा कीजिए पर क्या आप मेरा मन पड़ सकती हैं आप यह सब कैसे कर लेती हैं? श्राविका ने कहा, शुरू शुरू में मेरे लिए ये कटिन था, लेकिन मैंने खुद के विचारों को देखना शुरू किया, शुरू में मेरे विचारों की संख्या अंगी न थी, पर मैंने अपना पूरा ध्यान उन विचारों पर केंद्रिट किया, मैंने बिना पक्ष वि विचार पड़ लेती हूं यह सब सुनकर भरत घबरा गये भरत ने श्राविका से आग्याली और वहां से निकल पड़े रास्ते में चलते हुए भरत अपने मन के विचारों का स्मरण करने लगे भरत के मन में श्राविका के बारे में अश्लेल विचार आए श्राविका ने भ भुद्ध को खुद पर शर्म आ रही थी, भुद्ध आश्रम पहुँचे, भुद्ध से कहा कि अपसे वह कभी विख्षाटन के लिए नहीं जाएंगे, भुद्ध ने भुद्ध को नीचे बिठाया और कहा, क्या हुआ तुम मुझे अपनी व्यथा, विस्तार से बताओ, भुद्ध ने कहा कि आज से साथ दिनों के लिए इश्राविका के घर पर भिख्षा के लिए तुम ही जाओगे, लेकिन तुमको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, कल तुम जाते हुए अपने चित्त को पूरे होश में रखना, तुमारे अंदर कौन से विचार उ उट रही है, इन सभी का ध्यान करते हुए जाना और फिर मुझसे विचार विमर्ष करना, अगले दिन भरत बुद्ध के बताया अनुसार, पूरे मार्ग में अपनी होश को जागरत रखते हुए चल रहा था, बिक्षु आज पूरी तरह से जगा हुआ था, जैसे जैसे श शराविका के घर पर पहुँचा, तो उसके दिमाग में केवल एक सननाटा था, जिसके बीतर कोई वासना नहीं, कोई कामना नहीं, ना कुछ अच्छा पाने की इच्छा थी, भिख्षु भरत ने भिख्षाली ग्रहन की और वहां से वापस निकल गया, आज भरत रास्ते मे नास्ते हुए हाया, आज उसको जिस आनन की अनुभूती हुई वह अदबुध थी, आज से पहले इस आनन को उसने कभी महसूस नहीं किया, भरत ने आश्रम जाकर बुध को प्रणाम किया, महाद्मा गौतम बुध की कहानी से हमें यही प्रेरणा मिलती है, कि हम अपने वि धन्यवाद